नमस्कार, हमारे चैनल में आपका स्वागत है। आज बताएंगे मसूड़ों का दर्द से आराम पाने का घरेलू उपाय। मुंह में होने वाले बीमारियों में जैसे दांत का दर्द से परेशान रहते हैं, वैसे मसूड़ों के दर्द से भी लोग परेशान रहते हैं। इसके लक्षण क्या होते हैं? ब्रश करते समय मसूड़ों से खून आना, इसके अलावा मुंह से दुर्गंध आना, मसूड़ों पर सफ़ेद धब्बे जैसे बन जाना, दांतों के ढांचे और मसूड़े के बीच खाली जगह बन जाना। मसूड़ों में दर्द क्यों होता है? दांतों को देखभाल न करने से, धूम्रपान या तंबाकू का सेवन करने से, या फिर ज़्यादा रूप से दवाइयों का प्रयोग करने से। मसूड़ों के दर्द से बचने का क्या उपाय है? ज़्यादा मीठा चीज़ों का सेवन न करें। कम से कम दो बार सुबह उठने के बाद और रात को सोने से पहले अपने दांतों को ज़रूर ब्रश करें। कभी-कभी नीम का दातुन का भी प्रयोग करें। इससे आपके मुंह में जो बैक्टीरिया रहता है उसे दूर करता है। यदि ज़्यादा मसूड़े से खून आता है तब आप साल में एक बार दंत चिकित्सक से दांतों को सफाई ज़रूर करवाएं। ठंडे पदार्थों से बचें। तो आइए जानते हैं मसूड़ों के दर्द से राहत पाने का घरेलू उपाय। मसूड़ों से दर्द का निजात पाने के लिए पहला है, सोने से पहले गुनगुना पानी में नमक डालकर कुल्ला करें। दूसरा है, दिन में एक बार ग्रीन टी पिएं। ये दांतों को मजबूत और मसूड़ों को स्वस्थ रखता है क्योंकि इसमें एंटीऑक्सीडेंट पाया जाता है। तीसरा है सेब, एप्पल। भोजन के बाद सेब खाने से लार का उत्पादन होता है और दांतों में जो चिपकने वाली बैक्टीरिया होता है उसे दूर करता है।